नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि इसी जनवरी के मंथ के अंदर में धमाकेदार बोर्ड मीटिंग्स करने जा रहे हैं एंड अनाउंस करने वाले हैं धमाकेदार dividend, buyback and stock split. And दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं आठ स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है, साथ ही साथ में बताऊंगा इन्हीं बोर्ड मीटिंग्स की डेट्स क्या होने वाली हैं एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं बोर्ड मीटिंग्स के पर्पसेस क्या होने वाले हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं आठ स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से आठ स्टॉक्स जो कि इसी जनवरी के मंथ के अंदर में बोर्ड मीटिंग्स करने वाले हैं एंड अनाउंस करने वाले हैं धमाकेदार dividend, buyback and stock split. चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है विप्रो लिमिटेड एंड कंपनी का current stock price currently three hundred ninety two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो Dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। एंड अगर ये स्टॉक आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऑलरेडी एडेड होगा तो आप इसे सही टाइम पे परचेस कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको Dividend का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, बल्कि शॉर्ट टर्म के अंदर में स्टॉक में जो भी रैली आएगी उसका भी बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है गोयल एल्यूमिनियम लिमिटेड। कंपनी का current stock price currently one hundred ninety one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। इस कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो stock split को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो because अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर में भी हमें एक रैली देखने को मिल जाएगी। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है HCL technologies limited and company का current stock price currently one thousand and thirty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो Dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना because अगर अगेन कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया तो HCL technologies का शेयर वैसे ही काफी ज्यादा डाउन चल रहा है एंड Dividend न्यूज की वजह से काफी ज्यादा ऊपर हमें देखने को मिल सकता है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है VLS finance limited and company का current stock price currently one hundred and thirty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो buyback को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को जरूर से अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड परचेज भी कर सकते हो because अगर कंपनी ने यहाँ पे काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे Buyback अनाउंस कर लिया, सपोज करते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट ऊपर Buyback अनाउंस कर दिया अपने करंट मार्केट प्राइस से, तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर में हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। एंड साथ ही साथ में अगर ये स्टॉक्स आपके पास पहले से होंगे तो यहाँ पे Buyback के अंदर में से सही प्राइस पे सेल भी कर पाओगे एंड साथ ही साथ में स्टॉक के अंदर में रैली आने की वजह से आप तुरंत भी एग्जिट ले सकते हो अच्छे प्राइस पॉइंट के ऊपर में। एंड ज़्यादातर देखा गया है जो भी कंपनीज यहाँ पे Buyback अनाउंस करती है उनके स्टॉक्स में हमें डेफिनेटली यहाँ पे रैली देखने को मिलती ही है।
आइए बात करते हैं अब हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata consultancy services limited and company का current stock price currently three thousand two hundred and fifty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो Dividend को लेकर रहने वाला है। अगेन टीसीएस काफी बड़ी कंपनी है एंड इसका स्टॉक काफी टाइम से डाउन चल रहा है एंड अगर Dividend काफी अच्छी वैल्यू से अनाउंस करती है कंपनी तो डेफिनेटली यहाँ पे हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी पंपिंग देखने को मिल सकती है। तो आप इस स्टॉक के ऊपर में भी नजर रख सकते हो। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है KP energy limited and company का current stock price currently three hundred and fifty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो stock split को लेकर रहने वाला है। अगेन अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस कर दिया तो इस स्टॉक के अंदर में आप इन्वेस्ट कर सकते हो because हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है केसीडी इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का current stock price currently ninety three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी, वो भी stock split को लेकर रहने वाला है। तो अगेन वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस होता है तो आप स्टॉक्स को बाय कर सकते हो because काफी अच्छी रैली हमें देखने को मिल जाएगी। आइए अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Karnavati finance limited and company का current stock price currently one hundred and seventy two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्ड ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी stock split को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना because यहाँ पे काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग न्यूज है कि कंपनी वन इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस कर देगी एंड अगर असलियत में कंपनी ने वन इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर में हमें एक रैली देखने को मिल जाएगी। तो ये जो सारे स्टॉक्स हैं इन सबको ही अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही आठ स्टॉक्स हैं जो कि यहाँ पे जनवरी के मंथ के अंदर बोर्ड मीटिंग्स करने जा रहे हैं एंड अनाउंस करने जा रहे हैं धमाकेदार dividend, buyback and stock split. अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कॉन्टेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.